नमस्कार बच्चों, welcome to education therapy. मैं हूं अखिलेश। आज मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा नौ विषय विज्ञान में पाठ एक पढ़ाऊंगा। पाठ एक जिसका नाम है हमारे आसपास के पदार्थ या इंग्लिश में matter in our surrounding. तो देखते हैं इस पाठ में क्या-क्या चीज़ें हमको पढ़नी है, क्या-क्या चीज़ें हम जानेंगे इस पाठ में, ये सारी चीज़ें हम देखे देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए अध्याय एक, हमारे आसपास के पदार्थ। अब देखिए पदार्थ होते क्या हैं, सबसे पहले शुरू करते हैं कि पदार्थ क्या होता है। पदार्थ यहाँ लिखा हुआ है, पदार्थ होता क्या है। देखिए बहुत सी चीज़ें हमको अपने आसपास दिखाई देती हैं, बहुत प्रकार की वस्तुएं, उनमें हवा भी हो गई या साइकिल हो गए, मोटर गाड़ी हो गई, लोहा हो गया, पानी हो गया, ये जो कुछ भी हमको दिखता है, बालू हो गया, पेड़ पौधे, ये सब क्या है, ये सब कुछ हमारे क्या है, सब पदार्थ। यानी हर एक चीज़ जो कुछ हम देखते हैं, इस्तेमाल करते हैं, जो कुछ भी हमें मिलता है, वो सब कुछ क्या है, सब पदार्थ। ठीक है। अब पदार्थ विज्ञान के स्वरूप में कैसे कहते हैं? देखिए विज्ञान के स्वरूप में हम कहते हैं कि प्रत्येक वस्तु जिस सामग्री से बनी है, कोई भी वस्तु हो वो जिस सामग्री से बनी है उसको हम पदार्थ कहते हैं। ठीक है, ये एक तरह से विज्ञान की परिभाषा है। बाकी अगर कोई पूछता है कि पदार्थ क्या है तो हम बता सकते हैं कि जो चीज़ें हम देख रहे हैं, हमारे आसपास जो भी वस्तुएं हैं, ये सारी पदार्थ हैं, और जो वस्तुएं जिस सामग्री से बनी होती हैं उन्हें हम पदार्थ कहते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये तो था पदार्थ हमारा। अब पदार्थ की एक विशेषता देखिए, जितनी भी वस्तुएं मैंने अभी आपको बताई, यानी जैसे बालू हो गया, पानी हो गया, पेड़ पौधे, पत्तियां, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, पदार्थ हैं। और इन सभी चीज़ों में क्या मिलता है हमको, द्रव्यमान मिलता है। ठीक है, द्रव्यमान इन सभी चीज़ों में होता है, और जिसमें द्रव्यमान है वो उसमें क्या होगा, उसमें आयतन घेरने या उसमें आयतन होगा या वो स्थान घेरेगी, यानी जिसमें भार होगा वो स्थान जरूर घेरेगी। तो हम क्या कह सकते हैं आप, पदार्थ वो चीज़ है जिसमें आयतन होता है, द्रव्यमान होता है और वो स्थान घेरती है। ठीक है, तो ये चीज़ें हो जाती हैं हमारी पदार्थ। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब जो भी पदार्थ हमने देखा, यानी हमने जाना पदार्थ क्या होता है, इन पदार्थों को वैज्ञानिकों ने दो भागों में वर्गीकृत किया, यानी इनको दो भागों में बांटा। पहला भौतिक गुणधर्म के आधार पे और रासायनिक प्रकृति के आधार पे। पहला तो भौतिक गुणधर्म के आधार पे, यानी भौतिक विशेषताओं के आधार पे, और दूसरा रासायनिक प्रकृति या रासायनिक विशेषताओं के आधार पे इनको वर्गीकृत किया गया, यानी बांटा गया। ठीक, तो पदार्थों को दो भागों में बांटा गया, दो भागों में वर्गीकृत किया गया, एक भौतिक आधार पे, एक रासायनिक आधार पे। यहाँ पे हम जो पढ़ेंगे वो भौतिक आधार है, यानी भौतिक विशेषताएं, भौतिक गुण ही हम पढ़ेंगे। ठीक है, पदार्थ का भौतिक स्वरूप। देखिए इसमें पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। तो जाहिर सी बात है पदार्थ बहुत सारे कणों से मिलकर बना होता है। जैसे अब पानी की ही बात कर लें तो क्या होता है, पानी का एक अणु होता है एच टू ओ, ऐसे ही बहुत सारे अणु आपस में एच टू ओ के जुड़े होते हैं और आपस में जुड़ के ही तब ये पानी की मात्रा हमारी बनी होती है। ठीक है, एक अणु का, एक अणु को हम एच टू ओ कहते हैं। तो ऐसे बहुत सारे होते हैं। और एक चीज़, ये जो पानी के अणु आपस में होते हैं, जैसे एक एच टू ओ ये है और एक एच टू ओ ये है हमारा, ऐसे एक एच टू ओ यहाँ होगा, ठीक है, ऐसे ऐसे ये जुड़े होते हैं। ठीक, तो इनके बीच में ये जगह होती है, ये जो थोड़ी सी जगह ज़रूर होती है इनके अणुओं के बीच में। तो जब कोई चीज़ हम घोलते हैं ना, मिलाते हैं, तो जैसे नमक हो गया या चीनी हो गया, जब इसमें मिलाते हैं तो ये जो जगहें होती हैं इन्हीं में वो नमक और चीनी के अणु आके बैठ जाते हैं, समाहित हो जाते हैं, समावेशित हो जाते हैं। इसीलिए मिलने के बाद ये नमक के अणु या चीनी के अणु हमको दिखाई नहीं देते पानी में। ठीक है, चलिए एक क्रियाकलाप है यहाँ पे, इस क्रियाकलाप को देखते हैं। चलिए एक सौ एम एल का बीकर लेंगे, इस बीकर को जल से आधा भर देंगे और उस पर निशान लगा लेंगे। ठीक है, दिए और उसमें फिर नमक और शक्कर ये डालेंगे, नमक या शक्कर जो भी आपका मन करे, ठीक है, डालेंगे और उसको मिला देंगे। फिर अब ये देखेंगे कि उसके जल स्तर में कोई बदलाव हुआ, जितना पानी डाला था हमने उस पानी के स्तर में कोई बदलाव हुआ। देखिए इस प्रश्न का उत्तर पाने के लिए इस पर विचार, इस विचार को स्वीकार करना होगा कि सभी पदार्थ के कणों, सभी पदार्थ कणों से बने होते हैं। उपरोक्त क्रियाकलाप में चम्मच में रखी गई नमक या शक्कर अब पूरे पानी में घुल गई, यानी पानी में जो नमक हम मिलाए वो नमक जब हमने पानी में डाला उस टाइम तो हमको दिखाई दिया, लेकिन जब हमने मिला दिया तो वो नमक अब हमको पानी में नहीं दिखाई दे रहा है। तो वो नमक कहाँ गया? वो नमक कहाँ गया? वो नमक हमारे जो पानी के अणु के बीच में जगह थी, ये पानी के अणु थे, ये पानी के अणु थे ऐसे, इनके बीच में जो ये जगह थी यहीं पे आके ये छोटे-छोटे नमक के कण ऐसे बैठ गए या शक्कर के कण आके बैठ गए।
अब वो इतने सूक्ष्म होते हैं, इतने छोटी छोटी जगह होती हैं कि हमको तो सामान्य दिखाई नहीं देता। हम पानी के एक अणु को नहीं देख पाते, हम तो पूरे पानी को देखते हैं ना। पूरे पानी को मतलब उसमें बहुत सारे अणु होते हैं पानी के, ठीक। तो पानी के एक अणु को हम अपनी नग्न आँखों से नहीं देख सकते, तो इतने छोटे कणों को हम कैसे देख पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, जब हम जल में नमक घोलते हैं तो नमक के कण जल के कणों के बीच रिक्त स्थानों में समावेशित हो जाते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको आपको ऊपर बताया, क्या होता है कि ये जो नमक के कण थे ये जल के कणों के बीच में समावेशित हो जाते हैं, ठीक। वो हमको बस दिखाई नहीं देते और उसी में समावेशित हो जाते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि इनके जो कण होते हैं, कण जो होते हैं ये बहुत सूक्ष्म होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? बहुत सूक्ष्म होते हैं। देखिए क्या कह रहा है, पदार्थ के कण कितने छोटे होते हैं। अब इसका पता कैसे लगाएंगे? देखिए इसके बारे में जैसे अभी आ, होली तो आप लोगों ने खेला ही होगा। क्या करते हैं, एक बाल्टी पानी लेते हैं, उसमें दो पुड़िया तीन पुड़िया नमक सॉरी रंग डाल देते हैं, नमक कहते हैं, रंग डाल देते हैं। तो क्या होता है, वो पूरी बाल्टी का जो रंग होता है, वो पानी होता है, वो रंग बिरंगा हो जाता है, कलरफुल हो जाता है, होता है ना ऐसा। तो सोचिए कि हमने रंग कितना डाला, पानी की मात्रा तो पूरी बाल्टी भर थी और रंग सिर्फ दो पुड़िया तीन पुड़िया रंग डाला हमने। तो इतनी कम मात्रा रंग की डालने के बाद भी वो पूरा पानी का कलर जो है, वो पूरा पानी जो है वो रंग बिरंगा हो गया। तो इसका मतलब जो रंग के अणु थे, जो रंग के अणु थे, पुड़िया में जो रंग था उसके अणु इतने छोटे छोटे थे, इतने छोटे छोटे थे कि वो पानी के हर अणुओं के बीच में जाके समाहित हो गए। तभी तो पूरे पानी का रंग बदला, नहीं तो कैसे बदलता। पूरे पानी का रंग बदला, इसका मतलब पानी के हर अणुओं के बीच में जाके वो समावेशित हो गए, समाहित हो गए। इससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितने छोटे कण होते हैं, यानी जो कण होते हैं ये कितने छोटे छोटे होते हैं, ठीक है। इसी के लिए एक यहाँ पे भी एक क्रियाकलाप दिया हुआ है, इसको देखते हैं चित्र में। देखिए एक बीकर में पानी लेंगे, सादा पानी, एकदम साफ स्वच्छ पानी, ठीक। उसमें हम एक पोटेशियम परमैंगनेट का एक क्रिस्टल डाल देते हैं, ठीक। तो जैसे क्रिस्टल डाल के मिलाएंगे ये क्या हो जाएगा, रंग बिरंगा हो जाएगा। ये बीकर देखिए, बीकर वन रंग बिरंगा हो गया। इसके बाद एक बीकर लेंगे हम, उसमें साफ पानी डालेंगे। इस बीकर में पहले साफ पानी था, अब ये रंग बिरंगा क्यों हो गया मैं बता रहा हूँ, ठीक। इस दो नंबर वाले बीकर में साफ पानी था, तो क्या है, पहले नंबर वाले बीकर में से एक दस एम एल का रंग हम यहाँ से निकालते हैं, यानी यहाँ से दस एम एल की मात्रा निकाल के इसमें डालते हैं और फिर इसको इस साफ पानी में डालते हैं तो इसका पूरा रंग बदल जाता है। फिर इसमें से हम दस एम एल निकालते हैं और इसमें डाल देते हैं, फिर इसमें से निकालते हैं और इसमें डाल देते हैं। तो आपने ये देखा कि यहाँ रंग हल्का होता जा रहा है। पहले यहाँ सबसे गाढ़ा था एक नंबर में, दो नंबर में थोड़ा सा हल्का हुआ, तीसरे में थोड़ा सा हल्का और लास्ट वाले में सबसे हल्का रंग है। लेकिन हल्का रंग हल्का हुआ है, लेकिन फिर भी वो पानी स्वच्छ नहीं हुआ, कुछ ना कुछ रंग बिरंगा है। तो हम कह सकते हैं कि जो कण होते हैं वो इतने छोटे-छोटे होते हैं कि पानी के हर कणों के बीच में जाके समाहित हो जाते हैं। तो इससे हम इस हमारा ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ये जो कण होते हैं ये बहुत छोटे होते हैं। देखिए, पोटेशियम परमैंगनेट के बहुत छोटे से क्रिस्टल से पानी की बहुत अधिक मात्रा यानी एक हज़ार लीटर पानी लगभग रंगीन हो जाती है। इससे हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि पोटेशियम परमैंगनेट के केवल एक क्रिस्टल में कई सूक्ष्म कण होते हैं। ये कण छोटे-छोटे कणों में विभाजित होते रहते हैं। अंततः अंततः एक स्थिति में ये कण और छोटे भाग में विभाजित नहीं किए जा सकते, यानी एक स्थिति ऐसी आती है कि जब इनको और छोटे कणों में विभाजित हम नहीं कर सकते। पोटेशियम परमैंगनेट की जगह दो एम एल डेटॉल से भी हम यह क्रियाकलाप कर सकते हैं। लगातार तनुकृत होने पर भी उसकी महक हमें मिलती रहती है। पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, इतने छोटे कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो जो कण होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं पदार्थ के। अब आते हैं पदार्थ के कणों के अभिलक्षणिक गुण। जो पदार्थ हैं उनके जो कण हैं उनके अभिलक्षणिक गुण क्या होते हैं। इन गुणों में पहला है पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। ये तो मैंने आपको पहले ही बताया, जब हम अभी हमने देखा कि पानी में जब नमक घोल रहे थे तो ही मैंने आपको बता दिया कि पानी के अणुओं के बीच में थोड़ा सा रिक्त स्थान होता है। हालाँकि हम नहीं, सामान्यतः हम पानी के अणु को भी नहीं देख सकते, तो वो रिक्त स्थान कैसे देखेंगे, लेकिन रिक्त स्थान ये सूक्ष्मदर्शियों से देखा जा सकता है। ठीक, अब पानी के अणुओं को तो नहीं देखा सक, जा सकता सूक्ष्मदर्शी से, ठीक है, उसके लिए हमें बहुत हाई क्लास का जो सूक्ष्मदर्शी होता है, माइक्रोस्कोप या जो भी कह लीजिए, उसका इस्तेमाल करना पड़ता है।
अब यहाँ पे आपको दी, दिया गया है एक क्रियाकलाप से ये समझाया जाएगा कि ये रिक्त स्थान जो होते हैं वो कैसे पता चलेंगे। तो वो जो क्रियाकलाप थी, हमने क्या किया, हमने पानी लिया, पानी में क्या किया, नमक को घोल दिया, ठीक। अब जब नमक को घोल दिया तो पानी के अंदर वो मिल गया, ठीक। अब पानी, नमक गया कहाँ? सीधी सी बात है, नमक अगर पानी में हमने घोला तो वो कहीं तो गया होगा, ऐसा तो है नहीं कि हवा में उड़ गया। तो जब पानी में घोला तो यानी पानी में के ही अणुओं में कहीं जाके वो छिप गया है, पानी के अणुओं में ही कहीं जाके छिप गया है और जिस अवस्था में हमने उसको ग्लास में डाला था वो उस अवस्था में नहीं रह गया। तो इससे ये सिद्ध हो जाता है कि जो पानी के अणु हैं उनके बीच में जगह होती है और उन जगहों में ये नमक जाके बैठ गया है, ठीक है। जो भी चीज़ें हम पानी में मिलाते हैं और जो चीज़ें पानी में घुल जाती हैं, तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है, ठीक है। अब आते हैं पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। जो पदार्थ के कण होते हैं वो निरंतर गतिशील होते हैं। इसके लिए क्रियाकलाप देखते हैं एक प्रैक्टिकल। देखिए, कक्षा के एक कोने में, कक्षा या मान लीजिए घर पे हैं आप, तो एक कोने में कहीं अगरबत्ती रख दें, अगरबत्ती को जला के रख दें। इसकी सुगंध लेने के लिए आपको इसके कितने समीप जाना पड़ता है? महसूस करिए कि जैसे घर में किसी कोने पे अगरबत्ती जली है तो ऐसा तो है नहीं कि आपको उसके एकदम पास जाना पड़ता है, आप थोड़ी दूर भी रहते हैं तो भी आपको उसकी सुगंध मिलती है, ये आपने महसूस किया होगा। चलिए, तो एक तो ये हो गया, अभी इसका निष्कर्ष हम देखते हैं। दूसरा एक देखिए, जल से भरे दो गिलास या दो बीकर लें। पहले बीकर के एक सिरे पर सावधानी से एक बूंद लाल या नीला स्याही डाल दें और दूसरे में शहद डाल दें। इनको अपने घर में या कक्षा में एक कोने में रख दें। अब इनको डालने के एक गिलास में हमने क्या किया, रंग डाल दिया और एक में शहद डाल दिया। अब इसको एक जगह ऐसे रख दीजिए, हिलाइए बिल्कुल नहीं, एक किनारे ऐसे रख दीजिए, पड़ा रहने दीजिए। कुछ समय बाद, दो घंटे, चार घंटे या एक दिन या दो दिन बाद आप उसको देखिए। आप देखेंगे कि जो स्याही है वो पानी में घुल गई, जो शहद है वो पानी में घुल गया। हमने तो गिलास में चम्मच डाल के नहीं हिलाया, फिर वो कैसे घुल गया? सोचने वाली बात है ना, वो कैसे घुल गया। या आप घर पे भी ये ट्राई कर सकते हैं कि एक गिलास में पानी लीजिए थोड़ा सा, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और बिना हिलाए गिलास को एक किनारे रख दीजिए। कुछ समय बाद उसको ऐसे पड़ा रहने दीजिए, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे बाद आप देखेंगे जब उसमें, तो आपको नमक उसमें नहीं दिखाई देगा।
वो नमक अपने आप ही उस ग्लास में जो पानी है उसमें घुल जाता है। ठीक है, चलिए, तो इतना तो हो गया कि जो चीज़ हम पानी में डालते हैं अगर वो घुलनशील है तो, देखिए अगर वो पदार्थ घुलनशील है, यानी ऐसा पदार्थ है जो पानी में घुल जाता है, अगर वो घुलनशील है तो वो पानी में हम अगर डाल देते हैं तो वो चाहे एक घंटे में, चाहे दस घंटे में, चाहे एक दिन में, चाहे दस दिन में, वो धीरे-धीरे उसमें मिल ही जाएगा, घुल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, अभी और चीज़ें जानते हैं इसमें। देखिए ऐसे ही इसमें यहाँ पे भी एक चीज़ कहा गया है कि एक गिलास गर्म पानी और दूसरा ठंडे पानी से भरा गिलास लेंगे, ठीक। अब उसमें चाहे पोटेशियम परमैंगनेट डाल दीजिए या कॉपर सल्फेट, कोई भी चीज़ उसमें डाल दीजिए। जो गर्म गिलास वाला पानी है, यानी जिस गिलास में पानी गर्म है उसमें भी थोड़ा सा डाल देंगे और जो ठंडा वाला पानी है उसमें भी थोड़ा सा डाल देंगे, ठीक है। तो जब डाल के हम ऐसे किनारे रख देंगे तो हमने इससे क्या निष्कर्ष निकाला, इससे हमको क्या पता चलता है? जो तीनों क्रियाकलाप हमने किए इससे निष्कर्ष ये निकलता है कि जो पानी में कण होते हैं, यानी जो निष्कर्ष हमें मिलेगा वो क्या होगा, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, अर्थात उनमें गतिज ऊर्जा होती है। तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, यानी तेज हो जाती है, यानी कणों की जो गति होती है वो तेज हो जाती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा भी बढ़ जाती है। अब देखिए, <clears throat> जब हम गर्म पानी वाले गिलास में आप कलर मान लीजिए या नमक ही मान लेते हैं कि नमक हमने डाल दिया और एक ठंडा पानी का गिलास है उसमें भी नमक डाल दिया, एक साथ ही डाल दिया, एक किनारे रख दिया। आप ये देखेंगे कि गर्म पानी वाले गिलास में नमक जल्द पहले घुल जाता है और ठंडे पानी वाले गिलास में नमक गर्म पानी वाले गिलास की तुलना में देर में घुलेगा। <clears throat> कारण क्या है? क्योंकि गर्म पानी के जो कण होते हैं उनके कणों में गतिज ऊर्जा अधिक होती है, वो कण नमक के कणों से जल्दी जल्दी टकराते हैं और टकराने के कारण नमक जल्दी घुल जाता है। वहीं ठंडे पानी के कणों में गतिज ऊर्जा गर्म पानी के कणों की तुलना में कम होती है, तो वो नमक के कणों से टकराते तो हैं लेकिन उनके टकराने की जो गतिज ऊर्जा है वो कम होती है, गति कम होती है, इसीलिए वो थोड़ा देर में घुलते हैं। ठीक है, दोनों में थोड़ा सा अंतर आपको दिखेगा। तो इससे तो हमें ये पता चल गया कि अगर पानी में हम बिना हिलाए कोई चीज़ नमक या चीनी डाल देते हैं फिर भी वो घुल जाती है। ठीक, अगर हम उसको हिलाएँगे तो जल्दी घुलेगी, नहीं हिलाएँगे तो थोड़ा टाइम लेगा, समय लेगा, लेकिन घुल जरूर जाएगी अगर वो पदार्थ पानी में घुलनशील है तो।
तो इससे हमें ये पता चला कि पानी में जो कण हैं वो कण गति करते हैं, यानी उनमें गतिज ऊर्जा होती है और जिसके कारण वो घुलनशील पदार्थों से टकराते हैं और उन पदार्थों को पानी में घोल देते हैं। ठीक है, तो एक चीज़ हमको क्या पता चल रही कि ये पदार्थों में गतिज ऊर्जा होती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> देखिए, पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे से, एक दूसरे के साथ अंतः मिश्रित हो जाते हैं। जैसे नमक और पानी आपस में ही टकरा के उनके कण आपस में लड़ते हैं गतिज ऊर्जा के कारण और फिर वो मिल जाते हैं, उसी को कहते हैं अंतः मिश्रित। ठीक, ऐसे कणों से रिक्त स्थान में, ऐसे कणों के रिक्त स्थान में समावेश के कारण होता है, यानी जो कणों में रिक्त स्थान होता है, जैसे पानी के अणुओं में जो रिक्त स्थान है उसी में जाके जो नमक का कण है या नमक के अणु हैं वो बैठ जाते हैं, समावेशित हो जाते हैं। ठीक, दो विभिन्न पदार्थ के कण का स्वतः मिलना ही विसरण कहलाता है। अब कभी-कभी पूछा जाता है विसरण क्या होता है। विसरण का मतलब होता है दो पदार्थों का अपने आप मिल जाना, जैसे पानी का, पानी में नमक का घुल जाना। ये क्या है, हमने एक गिलास पानी लिया, उसमें नमक डाल दिया और गिलास को ऐसे रख दिया, बिल्कुल हिलाते डुलाते नहीं हैं, फिर भी नमक घुल जाता है। तो ऐसी चीज़ों को हम कहते हैं विसरण कर, विसरण कहते हैं। ठीक है, इस चीज़ को हम कहते हैं विसरण, इस प्रक्रिया को। तो कह सकते हैं विसरण क्या है, दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना ही विसरण कहलाता है। ठीक है, तो विसरण याद कर लेंगे, विसरण क्या होता है। ठीक है, चलिए, और एक चीज़ यहाँ हमको ये भी पता चला कि गर्म करने पर विसरण तेज होता है। हमने देखा होगा कि जब पानी में, पानी को हम गर्म करते हैं और उसमें चीनी डालते हैं तो वो जल्दी घुलता है, यानी वो चीनी पानी में जल्दी घुल जाता है। ठीक है, तो गर्म करने पर विसरण की प्रक्रिया तेज हो जाती है। चलिए, तो ये इतनी चीज़ जान गए। अब आते हैं अगले बिंदु पे, पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यानी अभी हमको पता चला इसके पहले कि पदार्थ के कण, जो पदार्थ के कण होते हैं उनमें गतिज ऊर्जा होती है, यानी वो गति करते हैं। ठीक है, स्वतः ही गति करते हैं। फिर अब आते हैं पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। अब आकर्षित करते हैं ये तो आप जानते ही होंगे, जैसे पानी, आप पानी देख लीजिए, पानी को हम कितना भी काटें पीटें कुछ भी करिए, पानी के कण फिर आके आपस में मिल जाते हैं। ठीक है, तो क्या है, पानी के कणों में क्या है, आकर्षण बल है। ठीक, चलिए इसके लिए क्रियाकलाप दिया गया है। देखिए, मान लीजिए एक टीम है, <clears throat> दो टीम है, ठीक। अब एक टीम ने कुछ इस तरह से एक श्रृंखला बना दी, ठीक, एक श्रृंखला बना दी, इस तरह से खड़े हो गए आपस में एक दूसरे का कमर पकड़ के बहुत तेजी से। अब बताइए दूसरी जो टीम है वो टीम क्या इसके बीच में आ सकती है, यानी ये स्थान ले सकती है आसानी से? नहीं ले सकती ना, क्योंकि इस स्थान को लेने के लिए उस दूसरी टीम को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, यानी धक्का मुक्की ज़्यादा करना पड़ेगा, तब जाके वो बीच में आ पाएंगे यहाँ पे। लेकिन अब मान लीजिए अगर यही लोग हाथ पकड़ के एक लाइन बनाए होते, ठीक है, ऐसा हाथ पकड़ लेते, हाथ पकड़ के ऐसा लाइन बनाए होते, तो जहाँ हाथ पकड़ के लाइन बनाए होते वहाँ पे घुसना थोड़ा सा इसकी तुलना में आसान होता, ठीक है। अब अगर उंगली पकड़ के लाइन बनी होती, ऐसे श्रृंखला बनी होती, तो वहाँ पे इसकी तुलना में घुसना ज़्यादा आसान था यहाँ पे, ठीक है। चलिए, तो ये तो था हमारा क्रियाकलाप। अब इसका निष्कर्ष क्या निकलता है, ठीक है, इसका निष्कर्ष भी तो जानना है कि आखिर ऐसी श्रृंखला है, इसमें पदार्थ घुस जाते हैं, तो इससे निष्कर्ष क्या निकलेगा। निष्कर्ष ये निकलता है, देखिए, पदार्थ के कणों के बीच एक बल कार्य करता है। यह बल कणों को एक साथ रखता है। इस आकर्षण बल का सामर्थ्य प्रत्येक पदार्थ में अलग-अलग होता है, ठीक है। देखिए, अब जब ठोस पदार्थ होता है, यानी जो पहला क्रियाकलाप था ठोस पदार्थ, उसमें यही कण बहुत सख्ती से, बहुत कस के आपस में बंधे होते हैं। ये बल जो इनके बीच कार्य करता है वो बहुत अधिक होता है, इसलिए उनके बीच में घुसना कठिन होता है। वहीं जब द्रव की बात करते हैं, यानी जो दूसरा क्रियाकलाप हमारा था कि जब श्रृंखला हाथ पकड़ के बनाई गई थी, तो द्रव में क्या होता है, उनके बीच में घुसना थोड़ा सा क्या कठिन होता है या आसान होता है? अगर हम कहें तो उनके बीच में घुसना, आप चले तो जाएंगे, ठीक है, उनके बीच में पहुंच जाएंगे, लेकिन क्या होगा, आप उनको खिसका सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप वहां से हटेंगे वो फिर आपस में आके चिपक जाएंगे। यानी इनके बीच में भी एक बल कार्य करता है। यानी हम कह सकते हैं कि जो पदार्थ के कण होते हैं, इन कणों के बीच में एक बल कार्य करता है, एक प्रकार का आकर्षण बल, ठीक, एक प्रकार का आकर्षण बल कार्य करता है जो इन पदार्थों को दूर नहीं होने देता।
हर पदार्थ का, जैसे तेल हो गया, मिट्टी का तेल हो गया, पेट्रोल हो गया या पानी हो गया, तो हर पदार्थ का आकर्षण बल, कणों के बीच जो आकर्षण बल होता है ये भिन्न भिन्न होता है। ठीक है, पानी के कणों के बीच का जो आकर्षण बल होगा ये अलग होगा, तेल के कणों के बीच का आकर्षण बल अलग होगा। ठीक है, तो ये अलग-अलग होते हैं। तो ये चीज़ यहाँ से हमने समझा कि, कि जो पदार्थ के कण होते हैं इनके बीच में आकर्षण बल होता है। चलिए अब आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे प्रश्न है, ये सारे प्रश्न जो आपके इस पाठ में आएंगे ये मैं आपको जब ये पाठ समाप्त हो जाएगा तो उसके बाद मैं सारे प्रश्नों को हल करा के आपको उसका सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो अभी के लिए पाठ को पढ़ते हैं, फिर इनके प्रश्नों को हम भी हम हल करेंगे। चलिए अब आते हैं हम पदार्थ की अवस्थाएं। वैसे सामान्यतः हमने पदार्थ की तीन अवस्थाएं पढ़ी हैं, ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैस अवस्था। ठीक, अब ठोस अवस्था क्या होती है? देखिए ठोस अवस्था आपने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा होगा कि कहते हैं हम कि जिन पदार्थों में जो कण होते हैं वो बहुत पास-पास व्यवस्थित होते हैं, बहुत पास-पास जुड़े होते हैं, यानी इनके बीच में जो आकर्षण बल होता है इन कणों के वो अधिक होता है। ठीक है, आकर्षण बल अधिक होता है, तो ऐसे पदार्थों को हम ठोस कहते हैं। यानी ये पदार्थ की कौन सी अवस्था है? ठोस। जैसे पेन हो गया, किताब हो गई या लोहा हो गया, ये सब क्या है? ठोस अवस्था। ठीक, चलिए तो ये तो था हमारा क्या, ठोस अवस्था। अब आता है जो ठोस अवस्थाओं में होता क्या है कि इनमें जो आकार होता है वो निश्चित होता है। ठोस अवस्था का आकार निश्चित होगा और आयतन भी निश्चित होगा। आकार और आयतन ठोस में निश्चित होता है। देखिए, एक निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएं तथा स्थिर आयतन यानी नगण्य संपीड्यता। यानी देखो संपीड्यता मतलब जो कंप्रेशन होता है, कंप्रेस, जैसे कहते हैं ना कि किसी चीज़ को कंप्रेस करना, और ठीक, तो वो जो चीज़ होती है वो जो ठोस पदार्थ होते हैं उसमें नगण्य होती है, नगण्य माना जाता है उन्हें लगभग। अब आप ये कहेंगे कि सर फिर स्पंज क्या है? ठीक, स्पंज को तो हम कंप्रेस कर देते हैं, दबा देते हैं। देखिए स्पंज को हम दबा जरूर देते हैं, लेकिन जैसे ही छोड़ते हैं वो अपने पुराने आकार में फिर आ जाता है।
यही तो होता है। यानी एक तरह से उसका आकार और आयतन दोनों फिक्स हैं, दोनों फिक्स हैं। हम उसको बाह्य बल लगा के दबा तो देते हैं, उसको कंप्रेस कर देते हैं, छोटा कर देते हैं दबा के स्पंज को, लेकिन जैसे ही छोड़ते हैं वो क्या होता है, वो स्पंज अपने पूर्व अवस्था में फिर से आ जाता है। यानी उसके जो अणु हैं वो इस तरह से व्यवस्थित हैं, इस तरह से बना हुआ है वो कि वो अपनी पूर्व अवस्था को ग्रहण कर लेता है। ठीक, तो यहाँ पे आयतन और आकृति तो उसकी फिक्स हो गई ना, बाह्य बल के कारण हमने बदल तो दिया, लेकिन वो बाह्य बल हटते ही फिर से अपने पुराने आकार में आ जाता है। अब क्या हो सकता है, बहुत ज़्यादा बल लगा देंगे तो हो सकता है कि वो टूट फूट जाए, एकदम बिखर जाए, ऐसा हो सकता है, हो सकता है ना। तो भले वो टूट जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन उसकी जो मुख्य क्वालिटी है, मतलब मुख्य विशेषता है, वो यही है, ठीक है, उसके अणुओं को हम नहीं बदल सकते। चलिए, बाह्य बल लगाने पर ठोस अपने आकार को बनाए रखते हैं। बल लगाने पर ठोस टूट सकते हैं, लेकिन इनका आकार नहीं बदलता, इसलिए ये दृढ़ होते हैं, इसीलिए इनको दृढ़ कहा जाता है। चलिए, जैसे अब रबड़ बैंड, रबड़, अब जैसे कहा जा रहा है कि जो दृढ़पना होता है, दृढ़ता होती है, वो ठोस में होती है। तो क्या रबड़ ठोस है? रबड़ बैंड को हम ठोस कह सकते हैं। क्या ये दृढ़ होता है? क्योंकि इसको तो आप खींच सकते हैं, इसका आकार बदल सकते हैं। देखिए आकार, वही मैंने जैसा स्पंज की बात की, आकार क्या होता है, बदलता है, लेकिन जैसे ही बाह्य बल हटाते हैं, ये क्या होता है, आकार अपने पूर्व अवस्था में फिर से आ जाता है। ठीक है, यही तो होता है। बाह्य बल लगाने पर तो इसका आकार बदलता है, लेकिन हटाने पर क्या होता है, ये फिर से मूल आकार में आ जाता है। वैसे ही जो हमारा, देखिए यहाँ पे देखिए, बाह्य बल लगाने या लगाए जाने पर रबड़ बैंड का आकार बदल जाता है और हटाने पर यह पुनः अपने मूल आकार में आ जाता है। बहुत अधिक बल लगा देने पर क्या होता है, ये टूट जाएगा। अब एक अवस्था आती है जो शक्कर और नमक हम हाथ में लेते हैं, इसे प्लेट या जार में रखें, इनके क्रिस्टलों के आकार नहीं बदलते। जो क्रिस्टल, एक चीज़ आपने सुनी होगी क्रिस्टल, तो ये जो शक्कर या नमक होते हैं इनके क्रिस्टल के आकार नहीं बदलते, यानी आकार इनका निश्चित होता है। वैसे ही स्पंज जो होता है, स्पंज में बहुत सारे छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनमें वायु का समावेश होता है। वायु भरी होती है ना, तभी तो स्पंज बड़ा सा रहता है, और दबाते हैं तो वो वायु बाहर निकल जाती है और स्पंज छोटा हो जाता है। यानी उसको हम संपीड़न कर देते हैं, यानी कंप्रेस कर देते हैं, तब वो हवा बाहर निकल जाती है। जब हम इसे दबाते हैं तो वे वायु बाहर निकलती है, जिससे इसका संपीड़न हो जाता है, यानी कंप्रेस हो जाता है ये। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम द्रव अवस्था पे। अभी तक हमने देखा ठोस अवस्था, अब आते हैं द्रव अवस्था पे। देखिए द्रव अवस्था हम सभी को पता है। उदाहरण की बात करें तो पानी हो गया, तेल हो गया, आपका जो मिट्टी का तेल या कुकिंग ऑयल, ये सब क्या है, दूध हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हैं, सब कुछ द्रव अवस्था में आती है। कहते क्या हैं, कहते ये हैं कि जो द्रव के अणु होते हैं ये ठोस की तुलना में आपस में थोड़ा दूर दूर स्थित होते हैं, यानी इनके मध्य जो आकर्षण बल होता है वो ठोस की तुलना में कम होता है। ठीक, यानी इनके मध्य में जो आकर्षण बल लगता है ये ठोस की तुलना में कम लगता है द्रवों में। चलिए दूसरी मुख्य चीज़ द्रव अवस्था की कि इसमें जो होता है वो आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता। कैसे? जैसे पानी लीजिए, पानी लीजिए, तेल लीजिए, कुछ भी लीजिए, ठीक, एक लीटर पानी लेते हैं, एक लीटर पानी को हम थाली में रख दें तो वो थाली का आकार ले लेता है। एक लीटर पानी को हम पानी के एक पीने वाले बोतल में रख दें तो वो पीने वाले बोतल का आकार ले लेता है। कहीं और रख दें तो वो उस बर्तन का आकार ले लेता है। यानी आकार द्रव का निश्चित नहीं होता, कोई भी द्रव हो, लेकिन आयतन निश्चित होता है। जैसे मैंने कहा एक लीटर, तो एक लीटर का पानी आप चाहे थाली में रखिए, चाहे भगोने में रखिए, चाहे बटुली में रखिए, चाहे प्लास्टिक की बोतल में रखिए, किसी में भी रखेंगे वो उसकी मात्रा जो है, वो आयतन जो है वो वन लीटर ही होगा, ठीक है, लेकिन आकार बदलता गया, ठीक। तो इसलिए कहते हैं कि द्रवों का जो आकार होता है वो निश्चित नहीं होता, जबकि आयतन निश्चित होता है, ठीक है। आकार नहीं लेकिन आयतन निश्चित होता है। ये होता है द्रव की खास बात, द्रवों की विशेषता होती है। चलिए कुछ और विशेषता भी देख लेते हैं। देखिए, ठोस और द्रव का विसरण द्रवों में संभव है। विसरण का मतलब अभी मैंने आपको बताया, विसरण दो पदार्थ हैं, वो आपस में स्वतः ही अगर घुल जाते हैं, मिल जाते हैं, तो उन्हें हम विसरण कहते हैं। अब कह रहा है कि ठोस और द्रव का विसरण द्रवों में संभव है। जैसे नमक का पानी में घुलना, ये विसरण है, ठीक, तो नमक ठोस हो गया और द्र-, पानी द्रव हो गया, तो ठोस का द्रव में घुलना ये भी विसरण संभव है। और अगर पानी में हम एक जूस डाल दें, अनार का जूस डाल दीजिए, ठीक है, अनार का जूस निकाला आपने और उसको पानी में डाल दिया, तो अनार का जूस भी द्रव है और पानी भी द्रव है, यानी द्रव का द्रव में विसरण भी संभव है। तो यहाँ दोनों अवस्थाएँ होती हैं, ठोस और द्रव दोनों पानी में या द्रव में घुल जाते हैं, यानी विसरण हो जाता है। तो ये एक मुख्य चीज़ थी, ठोस का और द्रवों का दोनों का विसरण द्रवों में हो जाता है। देखिए, वातावरण की गैस विसरित होकर जल में घुल जाती हैं। ये गैसें विशेषतः ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड जलीय जंतुओं और पौधों के लिए अनिवार्य होती हैं। ठीक है, हवा में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन ये गैसें होती हैं। अब हवा में क्या होता है, ये जो ऑक्सीजन होती है, हवा में जो ऑक्सीजन होती है, हवा की ऑक्सीजन हम क्या करते हैं, हम इंसान ग्रहण करते हैं, लेकिन वही ऑक्सीजन जब पानी में घुल जाती है तो उसको जो पानी में रहने वाले जीव हैं वो उसको ग्रहण करते हैं। यानी जो हवा है, गैस है, वो द्रव में भी विसरित हो जाती है और हवा में भी विसरित हो जाती है, यानी विसरण हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आप याद रखेंगे ये चीज़ें। चलिए अब आते हैं आगे। देखिए, ठोस में ठोस, द्रव और गैस तीनों का विसरण संभव है। सॉरी, ठोस कह रहे हैं, द्रव में, ठीक, द्रव, द्रव मतलब जो द्रवित चीज़ें होंगी उसमें ठोस का विसरण हो जाएगा, द्रव का हो जाएगा, गैस का हो जाएगा। ठोस का जैसे मान लीजिए पानी है, पानी में चीनी भी घुल जाएगा, पानी में अनार का जूस भी मिल जाएगा और पानी में ऑक्सीजन गैस भी मिल जाती है। यानी द्रव में ठोस, द्रव, गैस तीनों का विसरण संभव है। चलिए ठीक, देखिए, ठोस की अपेक्षा द्रवों में विसरण की दर अधिक होती है। ठोस की अपेक्षा द्रवों में विसरण की दर अधिक होती है, यानी द्रव में कोई चीज़ें जल्दी विसरित होती हैं, जल्दी मिलती हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं और ठोस की अपेक्षा द्रव के कण में रिक्त स्थान भी अधिक होता है। जैसे हमको पता है ठोस में जो कण होते हैं वो बहुत पास पास होते हैं, यानी रिक्त स्थान नहीं होते। वहीं द्रव की बात करें तो इनके बीच में रिक्त स्थान होता है, दूर दूर व्यवस्थित होते हैं। ठीक है, तो विसरण तभी संभव होगा कि जब वो कण आपस में गति करेंगे और साथ में उनके बीच में जगह होगी, जगह होगी तभी वो आपस में समाहित करेंगे। ठीक, चलिए अब आगे देखते हैं।
देखिए अब आते हैं हम गैसीय अवस्था पे। देखिए गैसीय अवस्था, गैस क्या होती है हमें पता है। जो आपने अक्सर देखा होगा कि एक उड़ने वाला गुब्बारा आता है जिसके अंदर एक गैस भरी होती है उस गुब्बारे में, और जैसे ही उस गुब्बारे को हम छोड़ देते हैं तो वो हवा में उड़ जाती है। इसका मतलब वो हवा, मतलब जो गुब्बारे के अंदर गैस है वो हमारी सामान्य वायु से हल्की होती है और इसीलिए वो उड़ जाती है, यानी वो एक गैस होती है। ठीक है, तो गैस क्या होती है हमें पता है। अब गैस के जो अणु होते हैं, देखिए गैस के अणु कुछ व्यवस्थित नहीं होते, कहीं भी हो, हो सकते हैं। ठीक है, ये अणु कहीं भी होते हैं, इनके बीच में जो आकर्षण बल होता है कणों के बीच में, ये द्रव की तुलना में और ठोस की तुलना में सबसे कम होता है। ठीक है, द्रव और ठोस दोनों की तुलना में सबसे कम होता है गैसीय कणों के बीच में जो बल होता है, आकर्षण बल। ठीक, और इतना कम होता है कि ये स्वतंत्र रूप से कहीं भी घूमते रहते हैं। ये जो गैस के कण होते हैं स्वतंत्र रूप से कहीं भी घूमते रहते हैं। ठीक है, दूसरी खास बात कि गैस अवस्था में जो गैस के कण होते हैं इनको कहा जाता है कि इनका जो आयतन होता है वो और इनका जो आकार होता है, ठीक है, दोनों निश्चित नहीं होता। इनका जो आयतन होता है और जो आकार होता है इनका दोनों निश्चित नहीं होता। ठीक है, ठोस में क्या देखा आपने? ठोस में देखा कि आयतन और आकार दोनों निश्चित है। द्रव में हमने क्या देखा? द्रव में हमने देखा कि जो आयतन है वो निश्चित है पर आकार निश्चित नहीं है। लेकिन गैस के साथ क्या है? गैस के साथ है हमारा कि ना आयतन निश्चित है ना आकार निश्चित। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे ठोस एवं द्रव की तुलना में गैस की संपीड्यता यानी कंप्रेशन, यानी गैस का जो संपीड़न होता है काफ़ी अधिक होती है। यानी गैस को हम द्रव और ठोस की अपेक्षा ज़्यादा कंप्रेस कर सकते हैं, ज़्यादा उसको दबा सकते हैं। ठीक है, अब हमारे घरों में जो गैस आती है जो हमारे घरों में गैस आती है वो कैसी होती है? वो उसको बोलते हैं ना लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, या जिन, जिस गैस से हम गाड़ियाँ चलाते हैं <clears throat> सीएनजी, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है। तो ये सब क्या होती हैं? कंप्रेस्ड गैस होती हैं। इन गैसों को कंप्रेस कर दिया जाता है, सम, इनका संपीड़न किया जाता है और इनको एक बर्तन में भर दिया जाता है। देखिए, तो घरों में जो द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी या अस्पताल में दिए जाने वाले ऑक्सीजन सिलेंडर में संपीड़न गैस होती है, यानी कंप्रेस्ड गैस होती है। वाहनों में ईंधन के रूप में संपीड़न यानी सीएनजी गैस का उपयोग होता है। संपीड़ता काफ़ी अधिक होने के कारण गैस के अत्यधिक आयतन को एक कम आयतन वाले सिलेंडर में संपीड़ित किया जाता है या किया जा सकता है। यानी गैस का बहुत अधिक आयतन है अगर, तो उसको हम एक छोटे बर्तन में, अब छोटे जिस हिसाब से होगा आयतन गैस का जिस हिसाब से होता है उसी हिसाब से हम बर्तन भी निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से हम उसको किसी बर्तन में रख सकते हैं, यानी अधिक आयतन होगा उसको भी हम एक सिलेंडर में, जैसे हमारा एलपीजी सिलेंडर होता है, इसमें जो गैस का आयतन होता है वो बहुत अधिक होता है, इसको कंप्रेस करके भर दिया जाता है और ये लिक्विड के रूप में आ जाता है, ठीक है। इसीलिए इसको लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहते हैं या लिक्विड पेट्रोलियम गैस कहते हैं। आसानी से एक स्थान, और इसी कारण ये आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी इनको लाया ले जा सकता है। जैसे एलपीजी गैस है हमारा, अब गैस के रूप में होता तो इसको लाना ले जाना कठिन होता, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा भी लीकेज हो जाता, गैस उड़ जाता। लेकिन इसको सिलेंडर में भरने से इनको एक जगह से दूसरी जगह लाना जा थोड़ा आसान हो जाता है। सिलेंडर को ऐसा बनाया जाता है कि इनका लीकेज और जो हो अगर होता भी है तो ये हमको पता चले, ठीक है, इस हिसाब से इसको बनाया भी जाता है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए, आपने देखा होगा कि गर्म खाना और ठंडा खाना, गर्म खाने की जो महक है वो हम तक पहुँच जाती है, लेकिन खाना अगर ठंडा होता है तो क्या होता है, उसकी महक हम तक नहीं पहुँचती ना, हमको पता ही नहीं चलता है खाना रखा है कहाँ रखा है क्या। लेकिन अभी खाना पक रहा हो तो आपको बड़ी आसानी से बहुत जल्दी ही पता चल जाता है। देखिए, हमारी नाक तक पहुँचने वाली गंध बिना रसोई में प्रवेश किए ही हम जान सकते हैं कि क्या पकाया जा रहा है। ये गंध हम तक कैसे पहुँचती है? देखिए, खाने की गंध के कण वायु में मिल जाते हैं और रसोई से फैलकर हम तक पहुँच जाते हैं। यह गंध के कण और दूर भी जा सकते हैं। पके हुए गर्म खाने की महक हमारे पास कुछ ही क्षणों में पहुँच जाती है। इसकी तुलना ठोस एवं द्रव के विसरण से अधिक होती हैं। देखिए, ये कण जो हैं, गैसीय कण, इनमें जो विसरण होता है ये बाकी द्रव और ठोस की तुलना में क्या होता है, बहुत अधिक होता है। कणों की तेज गति और अत्यधिक रिक्त स्थान के कारण गैसों का अन्य गैसों में विसरण बहुत तीव्रता से होता है। यानी गैस आपस में, यानी अब जैसे मोटरसाइकिल की कार्बन डाइऑक्साइड गैस मानते हैं, मोटरसाइकिल से जो गैस निकलती है वो क्या होती है, मोटरसाइकिल से निकली और हवा में मिल गई, हमको पता नहीं चलता ना ज़्यादा। वैसे ही है कि कोई महक अगर निकल रही है तो वो हवा में बड़ी आसानी से बहुत जल्दी मिल जाती है। क्या कारण होता है? क्योंकि इनके जो कण होते हैं वो दूर-दूर होते हैं, ठोस द्रव की अपेक्षा बहुत दूर-दूर होते हैं आपस में, यानी इनके बीच में रिक्त स्थान ज़्यादा होता है, ठीक है। और यही कारण है कि ये इनका, इनकी जो गति होती है कणों की, ये भी तेज होती है और इसी कारण इनका विसरण भी तेज होता है, यानी ये गैस और गैस आपस में बहुत जल्दी से मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देख, ये देखिए कणों की व्यवस्था दिखाई गई है। ये ठोस के कण हैं, देखिए कितने व्यवस्थित रूप से हैं। वहीं देखिए जल के कण कुछ इस तरह से हैं, ठीक है, व्यवस्थित हैं, लेकिन जिस हिसाब से ठोस की तुलना में कम व्यवस्थित हैं, क्योंकि इसीलिए कहा जाता है कि ठोस की तुलना में द्रव के जो कण होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं। और जो गैस के कण होते हैं, गैसीय पदार्थ के कण होते हैं, उनके कण द्रव की अपेक्षा ज़्यादा स्वतंत्र होते हैं, ठीक है, स्वतंत्र रूप से भ्रमण करते हैं जहाँ भी रखे हों, ठीक है। तो ये व्यवस्था होती है इनके कणों की। देखिए अब यहाँ पे देखिए बताया गया है गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है, ठीक है। इनके जो गति होती है ये अनियमित होती है, कोई फिक्स नहीं होता कि इधर जाएंगे या उधर जाएंगे, किधर भी लड़ भिड़ के किधर भी चले जाते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए आपका ये यहाँ भी प्रश्न आ गया है, तो ये प्रश्न भी हम बाद में आपको हल कराएंगे। ये पाठ एक बार हम लोग पढ़ के समाप्त कर लें फिर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। देखिए पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। अब अवस्था का मतलब जैसे अगर ठोस पदार्थ है तो क्या वो द्रव में आ सकता है, या कोई द्रव पदार्थ है तो क्या वो गैस रूप में आ सकता है। गैस का मतलब जैसे जलवाष्प। अब जलवाष्प का मतलब जल की बात कर रहा है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि ठोस, ठोस में मान लिया हमने कि बर्फ़ है, बर्फ़ को हम अगर गर्म करें तो ये क्या हो जाएगा, द्रव रूप ले लेगा, ठीक, यानी जल का रूप ले लेगा।
इस जल को हम और गर्म करेंगे तो गैस का रूप ले लेगा, यानी जल वाष्प का रूप ले लेगा, जिसे हम गैस, जल का गैस कहते हैं, यानी जल वाष्प, ठीक। इससे हमको पता चलता है कि पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है, ठीक है। चलिए, तो ये तो पता चल गया कि पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। अब देखते हैं कि कब कब बदल सकता है, क्या-क्या परिस्थिति आने पे ये अपनी अवस्था को बदल सकता है। चलिए, पहला, तापमान परिवर्तन का प्रभाव, यानी वस्तु पे अगर, पदार्थ पे अगर तापमान परिवर्तन किया जा रहा है तो उसके कारण क्या प्रभाव पड़ेगा। तो अब सीधी सी बात है, अगर बर्फ़ का टुकड़ा है, बर्फ़ के टुकड़े को हम क्या करें, गर्म करें, ठीक है, बर्फ़ के टुकड़े को हम गर्म करें तो क्या होगा, बर्फ़ धीरे धीरे पिघलने लगेगी, ठीक, बर्फ़ क्या होगा, धीरे धीरे पिघलने लगेगी, यानी जब वो पूरी तरह पिघल जाएगी तो क्या बन जाएगी, द्रव बन जाएगी, यानी बर्फ़ जो है वो ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदल गई। फिर वहीं जब उसी को और अधिक ताप देंगे, यानी उसका तापमान और बढ़ाएँगे, तो वही पानी क्या होगा, वही द्रव क्या होगा, वो धीरे धीरे गैसीय रूप लेने लगेगा और जलवाष्प बन के वायुमंडल में मिलने लगेगा। यानी ताप के प्रभाव से हम वस्तु का जो अवस्था है वो हम बदल सकते हैं, ठीक है। देखिए, ठोस के तापमान को बढ़ाने पर उसके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। जब चीज़ को हम गर्म करते हैं तो उसके कणों में जो गतिज ऊर्जा होती है वो बढ़ जाती है। गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के कारण कण अधिक तेजी से कंपन करने लगते हैं। ऊष्मा के द्वारा प्रदत्त की गई ऊर्जा कणों के बीच के आकर्षण बल को पार कर लेती है। आकर्षण बल को पार करने का मतलब दो कणों के बीच में जो आकर्षण बल है वो तोड़ जा देती है, ऊर्जा के कारण ये टूट जाता है और ये पदार्थ, ये जो कण हैं, सॉरी, ये जो कण हैं ये आकर्षण बल खत्म करके इधर उधर भागने लगते हैं, ठीक है, स्वतंत्र हो जाते हैं। कहने का मतलब ये कण स्वतंत्र हो जाते हैं। इस कारण कण अपने नियत स्थान को छोड़कर अधिक स्वतंत्र होकर गति करने लगते हैं। अब जब आकर्षण बल इनका खत्म हो गया तो ये क्या होंगे, स्वतंत्र हो जाएँगे और कहीं भी ऐसे भ्रमण करने लगेंगे, ठीक, और स्वतंत्रता से ये इधर उधर भागने लगते हैं। एक ऐसी अवस्था आती है जब ठोस पिघलकर द्रव में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी जो कण इतने व्यवस्थित रूप से थे तो जब इनके बीच में ये जो आकर्षण बल था ये खत्म हो गया, यानी इन कणों में ऊर्जा ज़्यादा आ गई, तो ये यहाँ से टूटकर इधर-उधर भागने लगते हैं और द्रव का रूप लेने लगते हैं, ठीक है। चलिए, ये देखिए यहाँ पे जिस न्यूनतम ताप पर ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह इसका गलनांक कहलाता है। तो गलनांक क्या होती है, गलनांक किस चीज़ को कहते हैं? गलनांक का मतलब होता है कि वह कम से कम ताप जिस पर कोई भी ठोस पिघलकर द्रव में परिवर्तित हो जाए उसे उस पदार्थ का गलनांक कहते हैं। ठीक है, चलिए, किसी ठोस का गलनांक उसके कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाता है। यानी किसी ठोस पदार्थ के बीच में आकर्षण बल कितना बढ़िया है या कितना अधिक है, इसकी सामर्थ्यता को वो दर्शाता है गलनांक की मात्रा। बर्फ का गलनांक क्या है? बर्फ का गलनांक है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। ठीक, केल्विन क्या है? तापमान का एसआई मात्रक। देखिए, तापमान का अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रक केल्विन है। जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। ठीक है, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन को ही हम जीरो डिग्री सेल्सियस कहते हैं। यानी अगर एक डिग्री सेल्सियस कह रहा है तो क्या करेंगे हम, दो सौ तिहत्तर उसी हिसाब से हम उसमें जोड़ते जाएंगे और हमको सेल्सियस का मान केल्विन में मिलता जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। देखिए अब हम आते हैं, थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ देखते हैं। देखिए, तापमान में बिना किसी तरह की वृद्धि दर्शाए इस ऊष्मीय ऊर्जा को बर्फ आवेश अवशोषित कर लेती है। देखिए जो बर्फ है, जो बर्फ हमने गर्म की थी, अभी बीकर में हमने बर्फ को गर्म किया तभी तो वो द्रव में परिवर्तित हुआ। तो उसको गर्म करने पर जो तापमान है, तापमान को तो हमने बढ़ाया नहीं, हमने एक निश्चित ताप पर उसको गर्म किया। ठीक, क्या होता है, तापमान में बिना किसी तरह की वृद्धि दर्शाए इस ऊष्मीय ऊर्जा को बर्फ अवशोषित कर लेता है। यानी जो बर्फ है वो उस ऊष्मा को अवशोषित करता रहता है जब तक कि सारी बर्फ पिघल के पानी में परिवर्तित ना हो जाए, तब तक उस ऊष्मा को बर्फ अपने पास अवशोषित करती रहती है। ठीक है, यह माना जाता है कि यह बीकर में ली गई सामग्री में छुपी रहती है। ऐसा एज्यूम करते हैं, मानते हैं कि ये जो ऊष्मीय ऊर्जा अवशोषित कर रहा है ये बर्फ, ये कहाँ जा रही है, बीकर में जो ली गई सामग्री है उसी में छुपी रहती है, जिसे गुप्त ऊष्मा कहते हैं। यानी इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, गुप्त ऊष्मा। यह गुप्त यहाँ गुप्त का अभिप्राय छुपी हुई से है, गुप्त मतलब जो छुपी हुई उष्मा है उसी को कहते हैं। वायुमंडलीय दाब पर एक किलो ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे देखिए, उसे संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। देखिए, आप बर्फ का टुकड़ा लेते हैं, उसको हम एक निश्चित ताप पर गर्म करते हैं। बर्फ तब तक, बर्फ को आप अगर इसे छुए रहते हैं तो बर्फ ठंडा ही रहता है। आपको महसूस होगा कि बर्फ हमने नीचे से गर्मी तो दे रहे हैं उसको, लेकिन क्या हो रहा है, बर्फ ठंडा ही रहता है। उस बर्फ जो बर्फ होता है वो जब पूरी तरह से द्रव में बदल जाता है तब आपने महसूस किया होगा कि जो पानी है उसका तापमान बढ़ना शुरू होता है। वही चीज़ यहाँ पे कह रहा है कि जो ताप है वो ताप आखिर इतनी देर तक हमने जो ताप दिया तो वो बर्फ़ तुरंत क्यों नहीं गर्म हुआ? वो बर्फ़ तो ठंडा ही रहता है, ठीक है, वो अलग बात है कि वो गल रहा है लेकिन बर्फ़ ठंडा ही रहता है, ठीक। तो इसी चीज़ को हम कहते हैं कि वो जो ऊष्मा है वो बर्फ़ अपने अंदर अवशोषित कर लेती है और उसी को हम कहते हैं गुप्त ऊष्मा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए, अर्थात जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यानी 273 केल्विन पर जल के कणों की ऊर्जा 273 केल्विन पर यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जल के कणों की ऊर्जा उसी तापमान पर बर्फ के कणों की ऊर्जा से अधिक होगी। जाहिर सी बात है, बर्फ के कणों में जो ऊर्जा होगी वो जल के कणों की ऊर्जा से कम होगी। अब देखिए ताप कह क्या रहा है कि तापमान वही है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे पानी भी है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे वही चीज़ बर्फ भी है, तापमान समान है, लेकिन वहीं पे जब पानी रहता है तो उसमें ऊर्जा अधिक होती है उसके कणों में, लेकिन जब वही जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ रहता है तो उसके कणों के बीच में ऊर्जा कम होती है पानी की तुलना में, समान ताप पे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं बहुत छोटी छोटी जो आपको याद होनी चाहिए, और याद क्या एकदम समझ में होनी चाहिए कि द्रव पदार्थ है तो जाहिर सी बात है अगर पदार्थ द्रवित रूप में है तो उसके कणों के बीच में ऊर्जा अधिक होगी, वहीं पदार्थ अगर ठोस अवस्था में है तो उसके कणों के बीच में ऊर्जा कम होगी, चाहे तापमान समान ही क्यों ना हो, ठीक है। देखिए, जब हम जल में ऊष्मीय ऊर्जा देते हैं तो कण अधिक तेजी से गति करते हैं।
एक निश्चित तापमान पर पहुंचकर कण में इतनी ऊर्जा आ जाती है कि वे परस्पर आकर्षण बल को तोड़कर स्वतंत्र हो जाते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, बहुत अधिक ऊष्मा देंगे तो जो दो कणों के बीच में आकर्षण बल है वो क्या होगा, टूट जाएगा और ये इधर उधर भागने लगेंगे। ठीक, इस तापमान पर द्रव गैस में बदलना शुरू करते हैं। अब जैसे ये टूट जाएगा, ये गैस बन के ऊपर उड़ने लगेगा, यानी ऊपर भागने लगेगा कण। वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है उसे इसका क्वथनांक कहते हैं। यानी वायुमंडलीय दाब पर वह ताप जिस पर कोई भी द्रव उबलने लगता हो उसको हम क्वथनांक कहते हैं, उस द्रव का या उस पदार्थ का। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। ये तो हो गया क्वथनांक और हमारा गलनांक, दो चीज़ आपने यहाँ पे देख लिया। जल के लिए यह मान कितना है? देखिए जल के लिए यह मान है तीन सौ तिहत्तर केल्विन, यानी 100 डिग्री सेल्सियस। 100 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलेंगे तो दो सौ तिहत्तर प्लस सौ करेंगे तो हमारा दो तीन सौ तिहत्तर केल्विन आ जाएगा। तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर हमारा जो पानी है वो उबलने लगता है। चलिए अब यहाँ आते हैं, देखिए देखिए तीन सौ तिहत्तर यानी 100 डिग्री सेल्सियस तापमान पर भाप अर्थात जो हमारा वाष्प होता है, पानी को गर्म करेंगे तो भाप ही बनेगा ना, यानी वाष्प होगा भाई, कि कणों में उसी तापमान पर पानी के कण की अपेक्षा अधिक ऊर्जा होती है। तो जाहिर सी बात है गैस के कणों में ऊर्जा अधिक होगी और द्रव के कणों में ऊर्जा कम होगी, क्योंकि भाप के कणों में वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है। ठीक है, जो भाप के कण होते हैं वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा को अवशोषित कर लेते हैं। देखिए कोई ठोस अवस्था है, ऊष्मा देंगे तो द्रव में परिवर्तित होगा और ऊष्मा देंगे तो गैस बनेगा। इसी गैस को जब शीतल करेंगे तो द्रव में परिवर्तित होगा और इसी द्रव को और शीतल करेंगे तो ठोस में परिवर्तित होगा। जैसे बर्फ का द्रव में परिवर्तित होना और फिर उस द्रव का गैस में परिवर्तित होना और फिर गैस का बर्फ में परिवर्तित होना और बर्फ का ठोस में परिवर्तित होना, यही प्रक्रिया आपका यहाँ पे दिया है। तो इससे हम कह सकते हैं कि हम ठोस पदार्थ को द्रव में और द्रव को गैस में बदल सकते हैं और गैस को द्रव में और द्रव को ठोस में बदल सकते हैं, यानी अवस्था परिवर्तन हम कर सकते हैं तापमान पे प्रभाव डालकर। ठीक है, तापमान पे प्रभाव डालकर। चलिए अब कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं, ठीक है, जो ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी वो द्रव अवस्था में परिवर्तित नहीं होते। चलिए, इसके लिए एक क्रियाकलाप है, इसको देखते हैं, अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, इस क्रियाकलाप को देखते हैं। थोड़ा सा कपूर या अमोनियम क्लोराइड लें और इसे चूर्ण करके, यानी इसको पीस कर, जो चीनी मिट्टी वाले बर्तन होते हैं, चीनी मिट्टी के बर्तन में रख लें। एक कीप को उल्टा करके इस प्याली के ऊपर रख दें, ठीक है। देखिए, और इस कीप के एक सिरे पर जो पतला वाला सिरा है, ठीक है, सिरे पर रुई का टुकड़ा रख दें। ये देखिए चित्र में दिया गया है ऐसे, ये एक बर्तन है, बर्तन में ये रख दिया गया है और यहाँ पे इसको स्टोव को ऑन कर दिया गया है। ये कीप है, कीप ऐसे रखा है और कीप के इस सिरे पर रुई रखा हुआ है। चलिए, इस विधि को हम कहते हैं ऊर्ध्वपातन, ठीक है, ऊर्ध्व अमोनियम क्लोराइड का ऊर्ध्वपातन, अमोनियम क्लोराइड का ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन विधि में क्या होता है, जो वस्तु है, ठोस वस्तु सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें और क्या होता है। देखिए, अब धीरे धीरे गर्म करें और ध्यान से देखें। अब इससे निष्कर्ष क्या निकलेगा, देखिए, द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस में बदलने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। इस ये ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया आप पिछले कक्षाओं में पढ़ चुके हैं, यहाँ पे एक बार आपको और पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। देखिए, तो क्या है ऊर्ध्वपातन, ठोस अवस्था से कोई पदार्थ है वो ठोस अवस्था में है और वो जब सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है तो इस प्रक्रिया को हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और जब गैस से सीधे ठोस बनने की प्रक्रिया होती है तो इसे निक्षेपण कहते हैं। यानी गैस से जब पदार्थ को हम सीधे ठोस अवस्था में प्राप्त करते हैं तो इस प्रक्रिया को हम निक्षेपण कहते हैं। चलिए, तो ये एक विधि है, इसको आप याद रखेंगे, निक्षेपण क्या होता है, ऊर्ध्वपातन क्या होता है, ठीक है। अब आते हैं दाब परिवर्तन। अभी तक हमने देखा ताप परिवर्तित करके हम क्या कर रहे थे, ताप परिवर्तित करके हम अवस्था परिवर्तन कर रहे थे पदार्थ का। अब हम दाब परिवर्तन करके क्या अवस्था परिवर्तन कर सकते हैं? जरूर कर सकते हैं, एकदम करते हैं हम। देखिए, दाब परिवर्तन का प्रभाव। देखिए, कणों के बीच की दूरी में अंतर होने के कारण पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं में अंतर होता है। ठीक, अब कणों के बीच में ठोस में कम दूरी होता है, द्रव में ज़्यादा दूरी होता है और गैस में बहुत दूरी होता है। ठीक है, तो इस तरह से पदार्थों में अंतर होता है, होने के कारण पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं में अंतर होता है। किसी सिलेंडर में भरी गैस पर दाब लगाने पर एवं संपीड़न करने पर क्या होगा? अब देखिए, हमारे घरों में जो गैस आती है हमको पता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होती है। गाड़ियों में जो गैस से जो चलती हैं गाड़ियाँ वो कौन सी होती है? सीएनजी होती है, कंप्रेस नेचुरल गैस। यानी ये सारी गैसें संपीड़न होती हैं, कंप्रेस्ड होती हैं, यानी गैस को हम कंप्रेस कर सकते हैं। अब गैस को कंप्रेस करके हमने किस क्या बना दिया? हमने लिक्विड बना दिया, ठीक, द्रव अवस्था में परिवर्तित कर दिया इसे। चलिए देखिए, होता क्या है कि दाब बढ़ाने पर पदार्थ के कणों को समीप लाया जा सकता है, यानी गैस के कण दूर दूर होते हैं। अब गैस के कणों को जब हम बहुत अधिक दाब दे दें तो क्या होगा, ये गैस के कण आपस में एकदम समीप आ जाएंगे, पास आ जाएंगे, ठीक है। और दाब के बढ़ने और तापमान घटने से गैस द्रव में बदल सकती है। तो क्या पता चला हमको कि दाब बढ़ने पर और ताप घटने से जो गैस होते हैं, गैसीय पदार्थ होते हैं, वो द्रव में बदल जाती हैं या बदल सकती हैं, ठीक है। देखिए, ठोस CO2 यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, आपने अक्सर सुना होगा ड्राई आइस या ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, इसे उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। जब वायुमंडल का दाब एक एटीएम यानी एटमॉस्फेयर होता है तो ठोस CO2 द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। यही कारण है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ यानी ड्राई आइस भी कहते हैं, ठीक है। ड्राई आइस का नाम आता है तो इसका मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में कह रहा है। देखिए, ये द्रव अवस्था है, द्रव से गैस में आया और निक्षेपण विधि से ये गैस ठोस में परिवर्तित हो गया और फिर ये संगलन से द्रव में आ गया, ठीक। ये प्रक्रियाएं हैं सारी जो आप रूपांतरण, पदार्थों का रूपांतरण करती हैं। इन प्रक्रियाओं के द्वारा पदार्थों में रूपांतरण कर सकते हैं या उनमें होती हैं, ठीक है।
अब जैसे द्रव है, द्रव को जमाएँगे तो बर्फ़ बनेगा, यानी द्रव का मतलब जैसे पानी मान लिए तो पानी को जमाएँगे तो वो जम के ठोस बनेगा, बर्फ़ बनेगा, ठीक। अब ठोस को हम एक ऊर्ध्वपातन विधि है, ऊर्ध्वपातन विधि से सीधे, जैसे अभी आपने देखा ऊर्ध्वपातन विधि में क्या हुआ कि वो सीधे जो हमारा ठोस वस्तु था वो गैस अवस्था में चला आया, और फिर संघनन विधि से हम क्या कर सकते हैं, उसी गैस को द्रव में बदल सकते हैं। तो ये सारी प्रक्रियाएँ हैं जिससे कहीं ना कहीं से ये आपस में रिलेट होते रहते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि दाब परिवर्तन करके और ताप परिवर्तित करके हम जो पदार्थ हैं उनकी अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका पूरे का हमारा क्या था, निष्कर्ष था। चलिए अब आते हैं वाष्पीकरण। वाष्पीकरण वाष्पीकरण आपको पता होगा, वाष्पीकरण क्या चीज़ होती है। देखिए, जल को खुला छोड़ देने पर यह धीरे-धीरे वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। ये एक तरह से जल का वाष्पीकरण है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, जल का वाष्पीकरण। चलिए एक चीज़ यहाँ पे है, एटमॉस्फेयर यानी एटीएम लिखते हैं जिसको, ये गैस दाब के मापन का मात्रक है। दाब का जो एसआई मात्रक है वो पास्कल होता है और वन एटीएम बराबर होता है one point zero one ten to the power five P A यानी पास्कल, ठीक है। तो ये एक छोटा सा बिंदु था, इसको याद रखेंगे। समुद्र की सतह पर वायुमंडलीय दाब एक एटमॉस्फेयर होता है, यानी समुद्र का जो सतह होता है उस पर जो प्रेशर होता है वायुमंडलीय दाब का वो वन एटीएम होता है, ठीक है। इसे हम सामान्य दाब कहते हैं। चलिए, तो ये तो था हमारा दाब के बारे में थोड़ी जानकारी। चलिए अभी आते हैं वाष्पीकरण। तो वाष्पीकरण क्या होता है हमको पता है, पानी का हवा में मिल जाना ही वाष्पीकरण कहलाता है। यानी जो द्रव है, पानी है हमारा, उसका जल वाष्प में परिवर्तित होना ही वाष्पीकरण कहलाता है, ठीक है। अब सिर्फ जल की बात नहीं है, ठीक है, वाष्पीकरण का मतलब द्रव का आ, गैस में परिवर्तित होना ही वाष्पीकरण कहलाता है, द्रव का गैस में परिवर्तन ही वाष्पीकरण कहलाता है। अब सामान्यतः हमारे सामान्य जीवन में क्या है, जैसे गीले कपड़े हम सुखाते हैं ना, आपने देखे ही होंगे कि कपड़े गंदे हो जाते हैं तो हमारी माता जी या बहन जी जो होती हैं घर में, या कभी-कभी हमको खुद ही धोना पड़ता है, ठीक है, होता है ना कभी-कभी। तो वो जो कपड़े धोते हैं तो गीले होते हैं और उसको हम जब फैला देते हैं, डाल देते हैं धूप में, तो क्या होता है, धूप के कारण वो वाष्पीकृत हो जाता है, पानी कपड़े से कपड़े से पानी निकल जाता है और हमारा कपड़ा सूख जाता है। तो ये क्या है, वाष्पीकरण। चलिए देखते हैं।
पदार्थ के कण हमेशा गतिशील होते हैं और कभी रुकते नहीं। तो हमने अभी देखा कि पदार्थ के कण हमेशा गतिशील होते हैं, धीमे गति करेंगे, तेज करेंगे, जैसे भी करेंगे लेकिन गति करेंगे, ठीक। एक निश्चित तापमान पर गैस, द्रव या ठोस के कण विभिन्न मात्रा में गतिज ऊर्जा करते हैं। वही मैंने कहा ना कि गतिज ऊर्जा किसी में तेज होगी तो तेज चलेगा, धीमे होगी तो धीमे गति करेगा, ठीक। द्रवों की में सतह पर स्थिर कणों के कुछ अंशों में इतनी गतिज ऊर्जा होती है कि वे दूसरे कणों के आकर्षण बल से मुक्त हो जाते हैं। अब जो द्रव होते हैं, द्रव में जो ऊपरी सतह होती है, यानी जैसे कहीं पे ऐसे बर्तन है, इसमें पानी की जो ये ऊपरी सतह होगी ना, इसमें किसी कारण से गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। अब कारण कुछ भी हो वो बात की बात है, तो जो किसी कारण से गतिज ऊर्जा इन ऊपरी वाले कणों में बढ़ जाती है और वो अपने नीचे वाले कणों से जो जुड़े होते हैं उनसे अलग होके बाहर निकल जाते हैं, स्वतंत्र हो जाते हैं। देखिए, क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्पन या द्रव के वाष्प में परिवर्तित होना, इस प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। देखिए क्या कह रहा है, क्वथनांक से कम तापमान पर, जो क्वथनांक का जो तापमान है, किसी भी द्रव का जो क्वथनांक, उस द्रव का जो क्वथनांक का तापमान होगा, उससे कम ताप पर जब कोई द्रव वाष्प में परिवर्तित हो जाता है तो उसे हम वाष्पीकरण कहते हैं। तो ये है वाष्पीकरण कहते किसको है, ठीक है। किसी भी पदार्थ का, आ, किसी भी द्रव का जो क्वथनांक तापमान होगा उससे कम ताप पर, उससे कम तापमान पर जब पदार्थ जो होता है वो वाष्प में परिवर्तित होने लगता है तो उसको वाष्पीकरण कहते हैं। अब देखिए, वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक। वाष्पीकरण को कौन प्रभावित करता है, यानी वाष्प, जो वाष्पन की क्रिया होती है वो किस चीज़ पे निर्भर करती है। चलिए देखते हैं। देखिए, एक लेते हैं, मान लीजिए वाष्पीकरण के लिए एक आप ले लीजिए पानी का बोतल, ठीक है, एक पानी का बोतल लीजिए, इसमें पानी भर लीजिए और एक थाली लीजिए, ठीक है, एक थाली लेंगे, थाली में हम क्या करेंगे, इसमें भी पानी भर लेंगे समान मात्रा में, बोतल में जितना पानी होगा उतना पानी हम थाली में भी रखेंगे, ठीक है। अब था दोनों को हम धूप में रख देते हैं, ठीक। अब धूप में ऐसे रख के छोड़ दीजिए। अब फिर देखिए, चाहे एक दिन, दो दिन, चार दिन, जितने दिन भी रखा हो, आप उसको बस देखिए कि किसमें से पानी पहले कम हो रहा है या किस बर्तन का पानी पहले सूख गया।
<coughs> ठीक है, तो इससे क्या पता चलता है, इसमें जो है आपने देखा कि इसमें जो क्षेत्रफल है वाष्पीकरण का, बोतल सिर्फ इतने एरिया में खुला है, ऊपर खुला है, तो वाष्पन यहाँ से हो रहा है। लेकिन वहीं बर्तन थाली की बात करें तो वाष्पन यहाँ से इस पूरे एरिया से हो रहा है, यानी ये क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। थाली का पानी जल्दी सूख जाएगा, जल्दी वाष्पीकृत हो जाएगा बोतल की तुलना में। ठीक है, बोतल की तुलना में थाली का पानी जल्दी वाष्पीकृत हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो यानी कह सकते हैं कि ये क्षेत्रफल पर भी निर्भर करता है। तो क्षेत्रफल वाला तो हमको पता चल गया कि ये क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। अब और भी चीज़ें देखते हैं। देखिए, सतह क्षेत्रफल बढ़ने पर हम जानते हैं कि वाष्पीकरण एक सतही प्रक्रिया है। सतही क्षेत्र बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। यानी अभी मैंने बताया कि जब थाली में कोई पानी रखा होगा तो यहाँ का पानी जल्दी उड़ेगा, वहीं बोतल में पानी ऐसे भर दिया जाए तो यहाँ का पानी जल्दी नहीं उड़ेगा। तो जितना बड़ा क्षेत्रफल होगा पानी वहाँ पे, वहाँ वाष्पन ज़्यादा होगा, वाष्पन की दर अधिक होगी। यहाँ पे खुला क्षेत्रफल ज़्यादा था, यहाँ पे खुला क्षेत्रफल कम था। ठीक है, इसलिए यहाँ का पानी जल्दी निकला, यहाँ का कम निकला। जैसे कपड़े सुखाने के लिए हम उन्हें, अब जैसे कपड़ा अगर हम बटोर के रख दे तार पे तो वो नहीं सूखता, लेकिन वहीं कपड़े को इसीलिए कहा जाता है ना फैला के रखा जाए। फैला के रखने का मतलब तार पे जब उसको फैला के रखेंगे तो वो कपड़ा जल्दी सूख जाएगा। ठीक है, इसी कारण से हम कपड़े को फैला के रखते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं अगला, तापमान में वृद्धि। तापमान बढ़ने पर अधिक कणों को पर्याप्त गतिज ऊर्जा मिलती है, यानी अब उसमें जो पानी के कण होते हैं उनमें गतिज ऊर्जा अधिक हो जाती है, जिससे वे वाष्पीकृत हो जाते हैं। जाहिर सी बात है, जब कणों में गतिज ऊर्जा ज़्यादा होगी तो वो भागना चाहेंगे, निकलना चाहेंगे, स्वतंत्र होना चाहेंगे। ठीक है, तो इससे क्या होगा, वो वाष्पीकृत होके भाग जाते हैं, यानी गैस बन जाते हैं। आर्द्रता में कमी, वायु में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। अब देखिए, आर्द्रता की कमी भी इस पर भी निर्भर करता है वाष्पन। आर्द्रता क्या होती है? जो वायु है उसमें विद्यमान जलवाष्प की कितनी मात्रा है वही आर्द्रता कहलाती है। किसी निश्चित तापमान पर हमारे आसपास की वायु में एक निश्चित मात्रा में ही जल वाष्प होता है।
जब वायु में जल के कणों की मात्रा पहले से अधिक होगी तो वाष्पीकरण की दर घट जाएगी। इसीलिए बरसात के मौसम में कपड़े जल्दी नहीं सूखते। ठीक है, बरसात और ठंडी के मौसम में आपने देखा होगा कि कपड़े जल्दी नहीं सूखते, वहीं गर्मी के मौसम में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। गर्मी के मौसम में जो आर्द्रता होती है वो कम होती है, वहीं बरसात और ठंडी के मौसम में जो वातावरण में आर्द्रता होती है वो ज़्यादा होती है। इसीलिए जो कपड़े के कपड़े में पानी होता है वो जल्दी से वाष्पीकृत नहीं होता, वहीं गर्मी के मौसम में वो कपड़े में से जल्दी वाष्पीकृत हो जाता है। तो इसका मतलब क्षेत्रफल, तापमान और आर्द्रता, इन तीनों पर हमारा वाष्पीकरण निर्भर करता है। अब एक चीज़ और है, वायु की गति। देखिए, वायु की गति पर भी निर्भर करता है। तेज हवा चलेगी तो वाष्पन तेजी से होगा, धीमी हवा चलेगी तो धीमे होगा। जैसे आपने देखा होगा कि जब हवा तेज चलती है और तेज हवा में हम कपड़े सुखाने के लिए फैला देते हैं तो क्या होता है कि वो जो कपड़ा है जल्दी सूख जाता है। वही जब हवा नहीं चलती तो उसी कपड़े को सूखने में टाइम लगता है। ठीक है, तेज वायु में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। वायु की तेज होने से जलवाष्प के कण वायु में या वायु के साथ उड़ जाते हैं, जिससे आसपास के जलवाष्प की मात्रा घट जाती है। ठीक है, तो इन चीज़ों पे वाष्पीकरण का प्रभाव पड़ता है या वाष्पीकरण इनसे प्रभावित होता है। ठीक है, चलिए अब वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसी होती है, यानी अगर वाष्पन की क्रिया होती है तो वो चीज़ ठंडी कैसे होती है? शीतलता का मतलब शीतलता कैसे आती है। चलिए देखिए, द्रवों में निरंतर वाष्पीकरण होता रहता है। वाष्पीकरण के दौरान कम हुई ऊर्जा, अब देखिए ये पानी है, पानी है, पानी के जो ऊपरी कण हैं ये निकल गए। जब ये निकल गए तो इसका मतलब यहाँ पे ऊर्जा कम हो गई, ये बाहर चले गए तो ऊर्जा कम हो गई। अब देखिए, तो ये जो ऊर्जा कम हुई है, इसी ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने के लिए द्रव के कण अपने आसपास से ऊर्जा अवशोषित कर लेते हैं। अब ये एक बर्तन में रखा था तो ये अपने आसपास से ऊर्जा अवशोषित करेगा, ऊर्जा अवशोषित करेगा तो यहाँ का जो ऊर्जा होगा ये अंदर खींच के लाएगा। ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, ये जगह ठंडी हो जाएगी। यहाँ का ऊर्जा जब अंदर आ जाएगा तो ये जगह जो होगी ये ठंडी हो जाएगी। इसी को कहते हैं शीतलता, वाष्पन के कारण शीतलता। ठीक है, इस तरह आसपास से ऊर्जा के अवशोषित होने के कारण शीतलता हो जाती है। जैसे अब देखिए, नेल पॉलिश में एक चीज़ आती है हे nail paint remover, nail polish हटाने वाले जिसको बोलते हैं, ठीक है, nail paint remover, nail remover ऐसे कुछ कहते हैं उसको, ठीक है। तो वो जो नेल पॉलिश हटाने वाला द्रव होता है, वो जब हाथ पे हमारे लग जाता है, कहीं हाथ वाथ पे गिर जाता है, तो क्या होता है, हमको ठंडक का महसूस होता है, ठंडक महसूस होता है। या आपने देखा होगा कि जब हमारे हाथ पे स्प्रिट लग जाता है तो हमको हमारे जहाँ भी स्प्रिट लगता है हमारे शरीर में, उस जगह पे ठंडक महसूस होता है, यानी शीतलता महसूस होती है। तो यही कारण है शीतलता महसूस होने की, ठीक है। शीतलता हमको इसीलिए महसूस होती है। देखिए, जब आप एसीटोन या नाखून की पॉलिश हटाने वाला द्रव, ठीक, नेल नेल पेंट रिमूवर जिसको बोलते हैं, को अपनी हथेली पर गिराते हैं तो क्या होता है, इसके कण आपकी हथेली या उसके आसपास से ऊर्जा प्राप्त कर लेते हैं। यानी ये बहुत दरअसल क्या है, कारण क्या है कि ये जो नेल पेंट रिमूवर होता है ना, इसके द्रव के कण बड़ी तेज़ी से उड़ने लगते हैं और उड़ने के कारण यहाँ पे ऊर्जा की कमी बहुत तेज़ी से होने लगती है और ये अपनी ऊर्जा की कमी अगल-बगल या आपके हाथ की ऊर्जा से पूरी करने लगते हैं। तो वहाँ से ऊर्जा ये अवशोषित करते हैं और कहीं से ऊर्जा जब ये अवशोषित करते हैं तो वो जगह या वो कण ठंडे होने लगते हैं, यानी ये कण ठंडा होने लगता है और इसीलिए हमको शीतलता का अनुभव होता है, ठीक है। चलिए, और वाष्पीकृत हो जाते हैं जिससे हथेली पर शीतलता महसूस होती है। तेज़ धूप वाले गर्म दिन में लगभग गर्म दिन के बाद लोग अपनी छत या खुले स्थान पर जल छिड़कते हैं, क्योंकि जल के वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा गर्म सतह को शीतल बनाती है। वाष्पीकरण के कारण शीतल होने के और उदाहरण दे सकते हैं, जैसे गर्मियों में हमें सूती कपड़े क्यों पहनने चाहिए, क्यों पहनने चाहिए, देखिए इसका कारण। देखिए, शरीर शारीरिक प्रक्रिया के कारण, यानी हमारे शरीर में कुछ ना कुछ प्रक्रिया होती है, इसलिए हमारे शरीर से पसीना आता है। हमें ज़्यादा पसीना आता है जिससे हम जिससे हमें शीतलता मिलती है। जैसे अभी ये टॉपिक हम बाद में पढ़ेंगे, पहले इसको पढ़ लेते हैं फिर, ठीक है। देखिए, जैसे वाष्पीकरण के दौरान द्रव की सतह के कारण हमारे शरीर या आसपास की ऊर्जा प्राप्त करके वाष्प में बदल जाते हैं, ठीक।
यानी जो हमारा शरीर में पसीना होता है वो क्या होता है, वो हवा या किसी ना किसी कारण से वो क्या होता है, वाष्प में परिवर्तित होने लगते हैं, उड़ने लगते हैं। ठीक, वाष्पीकरण की प्रसुप्त ऊष्मा के बराबर ऊष्मीय ऊर्जा हमारे शरीर से अवशोषित होती है। अब वाष्पीकरण के कारण वो जो वाष्प बन के उड़ा है उसकी उसमें ऊर्जा की कमी आई, फिर क्या होता है, वो ऊर्जा हमारे शरीर से खींचकर पूरी करता है, इसीलिए हमको शीतलता का अनुभव होता है, जिससे शरीर शीतल हो जाता है। चूँकि सूती कपड़ों में जल का अवशोषण अधिक होता है, इसीलिए हमारा पसीना इससे इसमें अवशोषित होकर वायुमंडल में आसानी से वाष्पीकृत हो जाता है। इसीलिए कहते हैं कि हमें गर्मियों में सूती कपड़ा पहनना चाहिए ताकि गर्मी का एहसास थोड़ा कुछ हद तक कम हो। चलिए अगला देखते हैं। बर्फीले जल से भरे गिलास की बाहरी सतह पर जल की बूंदें क्यों नजर आती हैं? चलिए इसका क्या कारण है ये भी देख लेते हैं। वायु में उपस्थित जलवाष्प की ऊर्जा ठंडे पानी के संपर्क में आकर कम हो जाती है और यह द्रव अवस्था में बदल जाता है, जो हमें जल की बूंदों के रूप में नजर आता है। क्या होता है, वायु में उपस्थित, अब हवा में जलवाष्प उपस्थित है, यह भी आपने ऊपर ही देखा कि कम हो या ज़्यादा हो वो बात की बात है, लेकिन हवा में जलवाष्प उपस्थित होता है। ठीक है, अब वो जब ठंडे पानी के संपर्क में आता है तो संपर्क में आने के बाद क्या होता है, उसमें जो ऊर्जा होती है, जलवाष्प की ऊर्जा होती है, वो कम हो जाती है। ठीक, पहले ऊर्जा ज़्यादा रहती है, लेकिन अब ठंडे पानी के संपर्क में आ गया तो ऊर्जा कम हो गई और यह द्रव में बदल जाती है। ऊर्जा कम हो गई तो यह द्रव में बदल गई। पहले ऊर्जा ज़्यादा थी तो गैसीय अवस्था में थी। जैसे देखिए, कणों के बीच में अगर कणों में गतिज ऊर्जा ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा है तो वो गैस रूप में होगी, उससे थोड़ा कम हो गई तो द्रव रूप में होगी, और बहुत सबसे कम है तो वो एक तरह से काम मानते हैं कि ठोस में होगी। तो वही कह रहा है कि जब उसमें ऊर्जा ज़्यादा थी तो वो गैस रूप में था, यानी जलवाष्प के रूप में था। जैसे ही वो ठंडे पानी के संपर्क में आया तो क्या हो गया, ठंडे पानी के संपर्क में आने पर वो जो ऊर्जा थी जलवाष्प की वो कम हो गई। कम होने से वो द्रव में परिवर्तित हो गया, और द्रव में परिवर्तित होने के कारण ग्लास या जो भी बर्तन है आपका, वहाँ पे वो द्रव के रूप में बूंद बूंद के रूप में इकट्ठा हो जाता है। ठीक है, इसी कारण हमको वो बूंद बूंद के रूप में नजर आता है। हालाँकि वो होता क्या है, ग्लास के अंदर का पानी बाहर नहीं आता, क्या आता है, जो वायुमंडल में जलवाष्प होता है वो जाके गिलास पे चिपक जाता है और द्रव का रूप ले लेता है। चलिए, तो ये था। अब हमने इस पाठ में क्या सीखा, चलिए पहले एक चीज़ और देख लेते हैं। ये ये एक मुख्य चीज़ है। अभी हमने स्टार्टिंग में देखा कि पदार्थ की तीन अवस्थाएं, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन यहाँ पे आपको मिलेगा पदार्थ की कुछ और अवस्थाएं। चलिए देखते हैं। वैज्ञानिक पदार्थ की पांच अवस्थाओं की चर्चा कर रहे हैं, यानी पांच अवस्थाओं के बारे में चर्चा हो रही है। तीन तो फिक्स हैं, तीन हमको पता है। एक तो है बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट, एक ठोस, एक द्रव, एक गैस और एक प्लाज्मा। तो पहले देखते हैं प्लाज्मा क्या है। ठोस, द्रव, गैस के बारे में हमने पढ़ा, अब पढ़ते हैं प्लाज्मा क्या होता है। यानी ये भी एक प्रकार का क्या माना जाता है, पदार्थ की अवस्थाएं। देखिए, इस अवस्था में कण अत्यधिक ऊर्जा वाले होते हैं, यानी इनके अंदर ऊर्जा बहुत अधिक होती है, यानी गैसीय कणों से भी अधिक होती है। ठीक, अत्यधिक उत्तेजित होते हैं, यानी इनके अब ऊर्जा अधिक है तो जाहिर सी बात है उत्तेजित होगा। जैसे होता है ना कि आपके जो दो चार दोस्त होंगे उनमें से एक ना एक दोस्त ऐसे होते हैं जिनके अंदर हमेशा लड़ने वाली ताकत भरी रहती है, एकदम कहीं भी कुछ हो जाए बस मार कर लेना है, यानी वो उनके अंदर उत्तेजना भरी होती है, एकदम ऊर्जा बहुत अधिक होती है। तो वैसे ही प्लाज्मा है कि इसके अंदर अत्यधिक ऊर्जा होती है इसके कणों में। ये कण आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं। फ्लोरसेंट ट्यूब या फ्लोरसेंट ट्यूब और नियान बल्ब में प्लाज्मा होती है। नियान बल्ब और फ्लोरसेंट ट्यूब होती है, उसमें प्लाज्मा भरे जाते हैं। ठीक, नियान बल्ब के अंदर नियान गैस और फ्लोरसेंट ट्यूब के अंदर हीलियम या कोई अन्य गैस होती है, यानी इनके अंदर भरे जाते हैं। फ्लोरसेंट ट्यूब में हीलियम या कोई और गैस होती है और नियान बल्ब में नियान गैस होती है। ठीक, अब इन गैसों के कारण जब इसमें विद्युत ऊर्जा प्रवाहित होती है तो इन गैसों में ये गैसें आयनीकृत होती हैं और इनमें फिर प्लाज्मा तैयार होता है। वो चमकीला पदार्थ, उसी को प्लाज्मा कहते हैं। देखिए, विद्युत ऊर्जा प्रवाहित होने पर यह गैस आयनीकृत यानी आवेशित हो जाती हैं। आवेशित होने से ट्यूब या बल्ब के अंदर चमकीला प्लाज्मा तैयार होता है। गैस के स्वभाव के अनुसार इस प्लाज्मा में एक विशेष रंग की चमक हो जाती है, हाँ, चमक होती है। प्लाज्मा के कारण ही सूर्य और तारों में भी चमक होती है। यानी जो चमक का कारण है, जो चमक होती है वो किसके कारण होती है? वो प्लाज्मा के कारण होती है। ठीक है, उच्च तापमान के कारण ही तारों में प्लाज्मा होती है। यानी प्लाज्मा कहाँ से आता है? तापमान के कारण। ठीक, चलिए अब आते हैं बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट पर, क्योंकि इसको भी एक तरह का, ये जो कांस्टेंट है इसको भी एक तरह का क्या माना जाता है? पदार्थ।
चलिए, बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट। सन 1920 में भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्रनाथ बोस ने पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए कुछ गणनाएँ की थी। उन गणनाओं के आधार पर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने पदार्थ की नई अवस्था की भविष्यवाणी की, जिसे बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट या बीईसी कहा गया। सन 2001 में अमेरिका के एरिक ए कॉर्नेल, उल्फगैंग उल्फगैंग केट्रेल और कार्ल ई वेमैन को बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट की अवस्था प्राप्त करने के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यानी बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट जब बोस जी ने अपनी गणनाएँ की, गणनाओं के आधार इन्होंने दे दिए, हमारे जो भारतीय वैज्ञानिक बोस जी थे, ठीक। फिर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने इसकी एक अवस्था बता दी। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोस आइन बोस जी की जो गणनाएँ थी उनके आधार पे इन्होंने बताया कि हाँ ऐसा कुछ है। फिर और भी कई वैज्ञानिक मिलके जब इसके बारे में सिद्ध किए तो उनमें से ये जितने वैज्ञानिक थे सभी को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग, अब देखिए सामान्य वायु, सामान्य वायु मान लेते हैं, सामान्य वायु का घनत्व तो एक है, इसका क्या कह रहा है एक लाखवां भाग, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी एक बटा एक लाख वां भाग जो है, जितने कम घनत्व वाली गैस को बहुत ही कम तापमान पर ठंडा करें करने से बीईसी तैयार होता है, यानी बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट तैयार होता है। तो इतना आप जान लीजिए कि पदार्थ की पांच अवस्थाओं की चर्चा है। तीन अवस्थाएं हम अब तक पढ़ता पढ़ते हुए आ रहे हैं, बाकी दो अवस्थाएं, एक तो प्लाज्मा हो गई और दूसरी बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट हो गया, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप जानकारी रखेंगे। चलिए, तो अब हमने इस पाठ में क्या सीखा वो देखते हैं। चलिए देखिए, द्रव सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, जाहिर सी बात है सूक्ष्म कणों से मिलके सारे पदार्थ बने हैं। हमारे आसपास द्रव तीन अवस्थाओं में विद्यमान है। द्रव, सॉरी द्रव कह रहा हूं मैं, द्रव्य, ये द्रव्य कह रहा है, द्रव्य मतलब पदार्थ, ठीक है। द्रव्य सूक्ष्म कणों से मिलके बने हैं, ठोस, द्रव, गैस, ये सभी क्या हैं, द्रव्य हैं। और द्रव नहीं कह रहा हूं, आप ध्यान से सुनिएगा, द्रव नहीं है, द्रव्य है, ठीक है। द्रव्य मतलब पदार्थ।
तो ये सूक्ष्म कणों से मिलकर बने हैं। इनकी तीन अवस्थाएँ होती हैं सामान्यतः, ठोस, द्रव, गैस। बाकी दो अवस्थाएँ भी हैं जिनमें से एक प्लाज्मा है और एक बोस आइंस्टाइन कांस्टेंट है। ठोस के कणों में आकर्षण बल सबसे अधिक होता है, गैस के कणों में सबसे कम और द्रव के कणों में इन दोनों के मध्यवर्ती होता है। ठोस के कणों में ठोसों को निहित करने वाले कणों के बीच में रिक्त स्थान और गतिज ऊर्जा न्यूनतम होती है। गैस के लिए यह अधिकतम किंतु द्रवों के लिए मध्यवर्ती होती है। ठोस के लिए उनके कणों की व्यवस्था अत्यधिक क्रमित होती है, यानी जो ठोस के कण होते हैं बहुत क्रमित, एकदम व्यवस्थित रूप से बंधे होते हैं, रखे होते हैं। द्रवों में कणों की परतें एक दूसरे से फिसल व स्खलित हो जाती हैं। द्रवों में ऐसा नहीं होता, ठोस की अपेक्षा ये बहुत कम ही व्यवस्थित होते हैं। ठीक है, फिर गैसों में कोई क्रम नहीं होता, इनके कण अनियमित रूप से विचरण करते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं। पदार्थ की अवस्थाएँ अंतः परिवर्तित होती हैं। पदार्थ की अवस्थाओं में परिवर्तन ताप दाब में परिवर्तन से किया जा सकता है, यानी पदार्थ की जो अवस्थाएँ हैं, पदार्थ को ठोस में बदलना, द्रव में बदलना, द्रव को गैस में बदलना, इस तरह से जो बदलाव होते हैं इन पे हम नियंत्रित कैसे कैसे करते हैं, इन पे प्रभाव डालता है हमारा ताप और दाब। ताप और दाब पे प्रभाव होने के कारण इनकी अवस्थाओं में भी परिवर्तन आ जाता है। ऊर्ध्वपातन प्रक्रम में ठोस पदार्थ द्रव में परिवर्तित हुए बिना सीधे गैसीय अवस्था में आ जाते हैं। निक्षेपण प्रक्रम में गैसीय पदार्थ सीधे ठोस अवस्था में आ जाता है। क्वथनांक की समिष्ट परिघटना जिसे समिष्ट के कण द्रव अवस्था से वाष्पीकृत द्रव अवस्था से वाष्प में परिवर्तित हो जाते हैं। क्वथनांक क्या है? क्वथनांक वह है कि इस ताप पर जो द्रव है वो धीरे धीरे क्या होता है, फिर वाष्प में परिवर्तित होने लगता है, यानी पूरा द्रव खौलने लगता है। वाष्पीकरण एक सतह की परिघटना है। सतह के कण पर्याप्त ऊर्जा ग्रहण कर उनके बीच के परस्पर आकर्षण बलों को पार कर लेते हैं और द्रव को वाष्प अवस्था में परिवर्तित कर देते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। वाष्पीकरण की गति निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है। सतही क्षेत्रफल जिसका वायुमंडल के प्रति परित्याग होता है, तापमान, आर्द्रता और वायु की गति, यानी इन चारों चीज़ों पे जो वाष्पीकरण होता है वो निर्भर होता है। वाष्पीकरण से ठंडक उत्पन्न होती है, यानी सीधी सी बात है वाष्पीकरण से शीतलता उत्पन्न होती है।
वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा ताप की वह मात्रा है जो एक किलो द्रव को वायुमंडलीय दाब और द्रव के क्वथनांक पर गैसीय अवस्था में परिवर्तित करने हेतु प्रयोग होती है। ठीक है, अगला देखिए, संगलन की गुप्त ऊष्मा ऊर्जा की वह मात्रा है जो एक किलो ठोस को वायुमंडल दाब पर ठोस को उसके संगलन बिंदु पर लाने के लिए प्रयोग होती है। ठीक है, यानी एक तरह से ये गलनांक की बात कर रहा है, यानी किसी द्रव का जो गलनांक होता है उसकी बात कर रहा है। चलिए, तो ये चीज़ें हमने पढ़ी। हाँ, यहाँ कुछ मात्रक दिए हुए हैं, ये भी हम एक बार देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पे ये राशि लिखी हुई है, यहाँ पे ये मात्रक है, यहाँ पे मात्रक लिखा हुआ है, यहाँ पे उनके प्रतीक लिखे हुए हैं। ठीक है, तापमान का मात्रक है केल्विन, किसे दर्शाते हैं? के से। लंबाई का मीटर एम से दर्शाते हैं, स्मॉल एम से। ये आपका किलोग्राम देखिए, यहाँ किलोग्राम लिखा है, किलोग्राम केजी। यहाँ पे ये थोड़ा सा गलत लिख गया है ना, ये जो भार लिखा है यहाँ पे बल होना चाहिए, बल, बल को हम न्यूटन से दर्शाते हैं। ठीक है, बल, बल को न्यूटन से दर्शाते हैं। ठीक, और यहाँ पे भार होना चाहिए, संग्रहित लिखा है, यहाँ पे भार होना चाहिए, भार को हम किलोग्राम से दर्शाते हैं। बल न्यूटन, आयतन घन मीटर से, घनत्व तो हम किलो या केजी पर मीटर क्यूब से दर्शाते हैं और दाब को पास्कल से दर्शाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे। तो ये आपके अभ्यास प्रश्न ये आ गए। देखिए, जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं आप कोशिश करिएगा जितने आपसे हल हो पाते हैं हल करिएगा, वरना कमेंट बॉक्स में कहीं कोई दिक्कत आती है तो वो भी आप पूछ लीजिए, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी इसके जो अभ्यास प्रश्न होंगे वो मैं आपको हल कराऊंगा। ठीक है, तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, आपको चीज़ें समझ में आई हो, कुछ नया आपने सीखा हो अगर इससे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ-साथ Telegram चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन करें। Description में आपको सभी के लिंक मिल जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you.